आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello guys, तो चलिए अपना अगला question देख लेतने क्या आ रहा है तो it is given that express the complex number in the form of r cos theta plus i sin theta और complex number हमें given है 1 minus sin alpha plus i cos alpha तो देखे इसके पहले हम बदर है इस question को solve करने के लिए theory जान लेते हैं कि इसकी theory होती क्या है तो देखे इसकी theory ही होती है suppose हमने लिखा हुआ है x plus i y एक function है जिसे हमें represent करना है r cos theta plus i sin theta के form में तो हम इसको ऐसे करते हैं कि इसमें देखे r जो होता है वो होता है under root of x square plus y square basically the mod of this और जो हमारा tan theta होता है sorry theta को हम tan के form में represent करते है है where tan theta is equal to y upon x और ऐसे भी आप लिख सकते हो theta is equal to tan inverse y upon x तो इसे अटा ही देते हैं इसकी ज़रूत नहीं है तो यह दो चीज़े आपको पता चल गए इस question से इस form के बारे में यह दो लोग फॉर्म देखे बहुत ज़्यादा importance रखती है तो यह हमारा तरीका होता है convey करने का इस equation में x हमारा क्या है 1-sin alpha और y हमारा क्या है cos alpha तो हमें basically बस values put करते नहीं है तो चलिए r की value अभी निकाल लेते हैं x square plus y square यह होता है इसको simplify कर दीजिए 1 plus sin square alpha minus 2 sin alpha plus cos square alpha which will give 2 times 1 minus sin alpha right I am sorry यह 2 अंदर रहेगा तो हमें एक यह मिल गया पहला है ना 2 times 1 minus sin alpha अब चलिए इसको थोड़ा सा और simplify करते हैं और इसको और simplify करके देखते हैं क्या मिल रहे हैं एक रहे हैं राइट विए रिटन अस अंडरू 2 1 minus sin alpha को we can also write cos square alpha by 2 plus sin square alpha by 2 minus 2 times sin alpha by 2 sin alpha by 2 1 को मैंने basically cos square alpha by 2 plus sin square alpha by 2 लिक प्रिया right that is what i did तो now we can easily see कि यह हमारा जो form है this is written as under root 2 bracket में under root cos alpha by 2 minus sin alpha by 2 whole square and this will be written as cos alpha by 2 minus sin alpha by 2 whole में under root 2 right तो this is our r है नहीं हमें r मिल गया हमारा अब चलिए हम पता लगा लेते हैं कि हमारा theta क्या होगा थीटा की value हमें पता है tan inverse y by x होती है y इस case में cos alpha है और x इस case में sin alpha है right so this will give us tan inverse अब इसको सब्सक्राइब कर लेते हैं cos alpha को हम कैसे break कर रहे है alpha by 2 के case में right cos basically cos alpha को मैं cos alpha by 2 plus alpha by 2 लिख दे रहा हूं और उसके बाद से फिर मैं solve कर रहा हूं है ना तो यह हो जाएगा मारा cos alpha by 2 plus sin alpha by 2 अब यह व्यूद्ध आपन वन मैंने साइन अलफा को हम क्या लिख सकते हैं तो आलफा बाइटू माइनस साइन अलफा बाइटू अभी हमने ऊपर देखा इसको होल स्कॉर में कनवर्ट किया हमने यहीं पर है ना तो इस विल बिटेन आस tan inverse बड़ा सा ब्रैकेट cos alpha by 2 plus sin alpha by 2 whole upon cos alpha by 2 minus sin alpha by 2 है ना देखे यह कैंसल हो रहा है square और इस यह है ना तो ऐसे आ जाएगा this will be written as tan inverse 1 plus tan alpha by 2 upon 1 minus tan alpha by 2 यह हमने कैसे किया देखे हमने इस पूर एक्वेशन को cos alpha by 2 से डिवाइड कर दिया तो हमें यह हो जाएगा 1 plus tan alpha by 2 ठीक है तो this will be written as tan inverse pi by 4 plus alpha by 2 है ना तो इससे हमें क्या पता चल गया इससे हमें पता चल गया कि theta is equal to pi by 4 plus alpha by 2 राइड तो अब हमें पता है आर और theta की value में आ गई तो वी कन सिंप्ली राइड दिस देखा दे रहा हूं just in case कोई confusion नहों this is our theta और आर हमारा क्या आया था यहां पर आर इस एक्वल टू यह राइड तो अब चलिए इसको solve कर लेते हैं सिंप्ली यह में values रखनी है तो वन माइनस साइन साइन एल्फा प्लस आए कॉस आल्फा कैन बी रिटन एज सबसे पहले आर लिख लीजे ब्रैकेट में बड़ा सा आर अंडर रूट टू कॉस एल्फा बैटू माइनस साइन एल्फा बैटू यह हमारा आर है रैट उसके बाद से हम एक और multiply खणें लिजो कॉस ती्टा की जिए हम लोग प्लस आल्फा बैटू बाए-टू प्लस आए शाइन थीटा कालें घीटा की जिसीके ciudad लुट कैनी हम लोग लगविञेंगे लिए आल्फा बट आपको solve करने के लिए इसको एक ही फंडा है this is our solution right इसको solve करने का एक ही फंडा है कि आप simplifications की प्रैक्टिस करते रहो because you can see यहां पे जो थीटा लाओ कि कॉश और साइन के टाम में शुरू हुआ बट वी कनवर्टेट इट रू और आइडेंटिटीजी कनवर्टेट इंटो और फंक्शन राइट देखे वन प्लस टैन एपॉंट वन मारे स्टैन में कनवर्ट कर दिया हमने इसको मैं थोड़ा हाइलाइटर स्कम कर देता हूं करना confusion हो जाएगा सिमिलर्णी आर के इस में भी हमें साइन आलफा कॉस अलफा था पॉटम ने इसको कनवर्ट करके थोड़ा एजिली लिग दिया इस तरीके से and that and then the question is solved उसके बास इस question में कुछ है नहीं बस आपको identities की practice करने रहे रहे so in short we can say that मैं अजर अपन से लेकर लूँ यह हमारा r था और this was cos theta plus i sin theta right यह आप मद्बूत यह और मैंने बस r और theta की value रख लिये so that was the question thank you Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के level तक 10 million से जादा students का भर हो सा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप यह whatsapp कीचे अपने doubts 84444 पर